एलो फ्रेंट्स जागरूति इस वेजपुड में आपका स्वागत है और में हूँ जागरूति बट आज हम बनाएंगे हरे टमाटर का सोस बहुत स्वाधिस्ट बनता है फ्रेंट्स और इसे भी आप पुरे साल समाल के रख सकते हैं तो यहां पर यह है इसके इंग्रीडियंस आप चाहे तो इसमें इंग्रीडियंस में और आप तज और काले मरी वगड़े ले सकते हैं बोल करने में और यहां पर जो इंग्रीडियंस लिए है उसके मेजरमेंट मैंने स्क्रीन पर दिये हुए फ्रेंट्स तो प्याज हरी मिर्च और लहसुन हम डाल देंगे टमाटर क आप साथ बोल करने के लिए और उसमें एक गलास पानी डालके नमक डालके अच्छे से बोल कर लियाMonकर टमाटर अच्छे से फट चुके हैं अभी गेस को Skoda कर देंगे और इसे बिल्कुल ठंडा होने देंगे ठंडा होने के बाद हम इसे MIXER JAAR में डाल के अच्छे से कर लेंगे तो देखो थोड़ा थोड़ा एक बार में जितना आए उतना कर ले तो क्रस करने के बाद इसे अच्छे से हम चान लेंगे तो अच्छे से देखो ये चान लिया ये बीज वगेरे का पाठ है उसका उप्योग हम नहीं करेंगे तो इस तरह से जितने भी क्रस है वो हम चान के तयार कर लेंगे तो अभी ये अच्छे से चान लिया अभी हम इसे उबालने रखेंगे इसमें हमने एक्ष्ट्रा पानी वगरे कुछ लिया नहीं है एक्ष्ट्रा पानी डालेंगे तो इसे उबालना ज्यादा पड़ेगा तो मैंने इसमें एक्ष्ट्रा पानी नहीं लिया है तो देखो एकदम ठीक दिख रहा है तो अभी थोड़ा अच्छे से उबलना शुरू हो जाए आप देख सकते हैं इसमें बबल्स आना शुरू हो गए है तो अच्छे से उबलना शुरू होने के बाद हम इसमें डालेंगे चिनी यहाँ पर इतनी कॉंटिटी में यानि की आदे किलो टमाटर वगेरे था और सारे इंग्रिदेंस मिला के जो भी कॉंटिटी थी उसमें मैंने 500 ग्राम चिनी अभी इसमें डाली है टमाटर के खटे पन के हिसाब से आप चिनी डाले पहले थोड़ी काम डाले फिर चेक कर ले अगर आपको चिनी काम लगे तो और चिनी आप डाल सकते हैं तो कॉंटिटी आप अपने जरुरत के इसाब से और टेस्ट के अकोडिंग एक्जेस करें चिनी की तो देखो ये चिनी हमने डाल दी और नमक अभी हम नहीं डालेंगे क्योंकि हमने बोईल करते वक्त नमक डाला था तो मेरा नमक बिल्कुल प्रोपर इसमें था अगर नमक कम लगे तो आप नमक भी अभी डाल दे थोड़ा तो अच्छे से इसे एकदम अच्छा थीक हो जाए तब तक हम इसे उबा लेंगे मीडिया भाई फ्लेम पे उबा लेंगे ताकि ये नीचे से चिपक न जाए तले पे तले पे लगे ना फ्रेंड्स तो देखो ये थोड़ा थीक होने लगा है अच्छा थीक होने दे इसे तो अभी आप देख सकते हैं थोड़ा टांसपरंट दिख रहा है और अच्छा थीक दिख रहा है और डीस में डालते बहुत ज्यादा फेलता नहीं है तो ये टमाटर का सोस हमारा बिल्कुल रेडी है इसे बिल्कुल ठंडा होने दे ठंडा होने के बाद हम इसमें टमाटर सोस का प्रेजरवेटर जो है असानी से मार्केट में मिल जाता है फ्रेंड्स वही डालना है हमें और इसे पुरे साल इसकर अच्छे से समाल के रखा जाए तो ये पुरा साल चलेगा बहुत ही टेस्टी बनता है तो फ्रेंड्स बनाईए और अपने अनुभो हमारे साथ जागरूत इस वेज़पूट पर सेर करें बता है कैस लगी आपको रेसीपी रेसीपी पसंद आये तो प्रीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं अगले वीडियो में नही रेसीपी के साथ तेंक यू